नमस्कार दोस्तू मैं हूँ प्रतीक स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर तो भाई इंडियन रोडस और हाईवेस पर रोज ही ना जाने कितने सारे अक्सिडेंट्स होते रहते हैं और उन अक्सिडेंट्स का अलग-अलग रीजन भी होता है कोई और टेकिंग करते समय होता है कोई रॉंग साइड में चलते समय होता है कोई और स्पीडिंग करते समय होता है ऐसा ही तमाम तरह के अलग-अलग रीजन्स होते हैं अलाकि इन में सो कुछ ऐसा एक्सिडेंट्स हैं जिनको हम कह सकते हैं कि ये जानबूच कर किये जाने वाले हैं। जानबूच कर किये जाने वाले इन दा सेंस कि आपको पता है आपके इस गलती से अक्सिडेंट हो जाएगा। लेकिन फिर भी आप वो गलती कर रहे हैं। तो कहीं न कहीं वो गलती नहीं मानी जाएगी, बलकि जान बूच कर लिया गया, इस टेप माना जाएगा, इसमें ओवर स्पीडिंग आता है, अब सौ के स्पीड लिमिट वाले रोड पर एक सो पचास, एक सो साथ अगर अपने गाड़ी को दोडाएंगे, और सोचेंगे कि भ कोटे-मोटे एक्सिडेंट्स नहीं होते हैं, ड्रंक और ड्राइविंग वाले आपने देखे होंगे, मैंने कहीं सारे वीडियोज डाले हुए चैनल पर काफी खतरनाक खतरनाक एक्सिडेंट्स होते हैं, जिसमें ना सिर्फ गाड़ियों के लोगों को नुकसान पहुंसता और रोड के साइड में उतर कर नीचे जाकर पलट गई, और इसका डैश कैम फुटेज भी है, आप वीडियो में साफ देख सकते हैं, रोड के साइड में अर्टिगा जाकर पलटी हुई है, और इसके लाइटे वगेरा जल रही है, जिससे बता चल रहा कि ये हाथसा भी इसके साइड गाडी को भी काफी गलत तरीके से चलाया जा रहा था, यही सब रीजन रहा होगा, जो भाई चे गाडी समली नहीं और नीचे जाकर पलट गई, अलाकि अच्छी बात ये थी कि ये गाडी किसी दूसरे गाडी में या फिर किसी हैवी वेकल में नहीं लड़ी, वड़ना काफी जादा नुकसान हो जाता, अभी ये नीचे जाकर पलट गई है, और जहाँ पर ये पलटी है, वहाँ पर काफी बड़े बड़े घास भी लगए हुए हैं, इसलिए इसमें बहुत जादा नुकसान नहीं आया है, राइट साइड डोर्स और पिलर्स भगएर पहुचा सकती है, और इसमें तो सिर्फ इनकाई नुकसान हुआ है, लेकिन कई बार लोग ऐसे ड्रंक पगएरा होकर दूसरे गाड़ियों को भी टककर मार देते हैं, और अगले एक्सिडेंट में आपको वैसा ही कुछ देखने को मिल जाएगा, जिससे आंधर प्रदेश स मिस्टर साई चंद चौधरी ने शेयर किया है, अगर आपके पास भी किसी एक्सिडेंट का फोटो या वीडियो है, तो प्लीज सारी डिटेल्स के साथ मेरे एमेल, फेस्बुक या फिर इंस्टाग्राम पेच पर शेयर करें, ये एक्सिडेंट टाटा सफारी फेसलिफ्ट और मारूती सुदुकी डिजायर के बीच, अंध प्रदेश के अराकु विशाखा पटनम में हुआ है, यहाँ पर भाई ने बताया कि एक टू लेन रोड पर टाटा सफारी और डिजायर दोनों आमने सामने से आ रही थी, तब ही अचानक कि एक जगए पर डिजायर के ड्रा इसलिए उनको शायद और भी कुछ समझ में नहीं आया, और उन्होंने गाड़ी रोकने उखने के बज़ आये, सीधा ले जाकर टाटा सफारी में घुसा दिया, और ऐसे ही सिचुएशन में वाई डैश कैम सबसे ज़्यादा काम आता है, यूँकि आपके पास प्रूफ रह लाइट, फेंडर, विंडशील्ड, रेडियेटर, ग्रिल, सब कुछ अंदर घुसकर काफी बुरी तरह से डैमेज हो गया है, इसी के साथ इंपक्ट इसके कैबिन में भी देखा जा सकता है, गाली का डैश बूर्ड वगएरा कुछ हद तक तूट गया है, वहीं दूसरी त आगे के तरफ मुड़ गया है, और लिफ्ट साइड में एक डेंट आ गया है, खैर बात करें कैबिन की, तो इस टकर में यहां तक इंपक्ट पहुंचना नामुम्किन है, खैर फिर भी इसके एरवैक्स ओपन हो गया है, जब यह गाड़ी लाँच होई थी, तो बहुत और प्रॉपरडली वर्क किया है, जिससे गाड़ी चला रहे है, ड्राइवर को बिल्कुल भी चोटे नहीं आई, वहीं सामने डिजायर की भी टाइमली एरवैक्स खुल जाने की वज़े से, उसके भी ड्राइवर को चोट नहीं आई है, तो भाई यहां पर नई नई गाड ग्रैस टेस्ट करते हैं मालुती वालों के साथ, तो यहां पर आप देख सकते हैं, पूरी की पूरी गलती यह डिसायर वाले की है, अब जैसा भी सिचुएशन यहां पर क्र्टियेट होआ हो, यह पूरी तरह से होश में नहीं थे, या किसी को बचाने के चक्कर में एकदम स काफी भारी बढ़ सकती हैं, यहां पर चलिए अच्छी बात थी, कि सामने सफारी थी, इसलिए ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, मान लीजिए यही पर कोई बाईकर होता या कोई पेडेस्ट्रियन होता, तो उसकी तो जान खतरे में पड़ जाती ना, इसलिए भाई अपने स